नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। Pathaan फिल्म पर विवाद के बीच Shah Rukh Khan को बड़ा झटका लगा है। जी हां, CBFC ने गाने और फिल्म में दोनों में बदलाव करने को कहा है। तो बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या Pathaan फिल्म पर अब बैन लगने जा रहा है। इसी पर ज्यादा चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, क्या बैन लगने वाला है Pathaan पर?
देखिए, अब तो बैन लग चुका है। एक पहले तरह की बैन सेंसर बोर्ड ने लगा दिया, क्योंकि इन लोगों ने certification के लिए फिल्म को सेंसर बोर्ड के पास यानी कि central board of film certification के पास भेजा। CBFC ने की कमेटी ने पूरे फिल्म की जांच की और उसके बाद रिकमेंडेशन भेजे हैं कि ये सारे चेंजेज करवाने पड़ेंगे। उसमें से एक चेंज जो करने के लिए कहा गया है वो Besharam Rang गाने में करने के लिए कहा गया है। लेकिन सिर्फ उस गाने में चेंजेज की बात नहीं है, इस फिल्म पर ब्रेक लग चुका है क्योंकि इसमें कई और परिवर्तन की मांग भी की गई है। कहा गया है कि ये सारे चेंज करके फिर से certification बोर्ड के पास लाओ और उसके बाद देखा जाएगा कि ये सारे रिकमेंडेशन जो CBFC ने दिए हैं वो रिकमेंडेशन का पालन किया गया है कि नहीं। उसके बाद इस फिल्म को सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा। यानी कि सेंसर लग चुका है फिल्म के ऊपर और रिलीज का जो अभी तक माना जा रहा था कि 25 जनवरी को रिलीज हो जाएगी ये फिल्म, वो रिलीज अब नहीं हो पाएगी 25 जनवरी तक। पहले तो ये लोग चेंजेस करने से इनकार करने की कोशिश करेंगे, सवाल उठाएंगे CBFC पर, जो कि नाजायज सवाल होगा, गलत सवाल होगा, क्योंकि CBFC के जो अभी मुखिया हैं वो इन्हीं लोगों के साथ काम कर चुके प्रसून जोशी हैं, जिन्होंने पहले कई लिरिक्स लिखे हैं, गाने लिखे हैं, आमिर खान के फिल्म के लिए भी लिखे हैं, Shah Rukh Khan के फिल्म के लिए भी लिखे हैं, और उनके ऊपर इस बात के लिए सवाल नहीं उठाया जा सकता कि गाने के बोल और मैच करने वाले कपड़े, फिल्माने का तरीका, इन मामलों की जानकारी उनके पास नहीं है। ये सिर्फ कंट्रोवर्सी का मामला नहीं है, ये भावनाओं का मामला है। अगर किसी की भावना आहत हुई है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, सनातन धर्म हो, हिंदू धर्म की बात करें, या फिर इस्लाम के बारे में हो, क्रिश्चियनिटी के बारे में हो, सिख, बौद्ध, जैन, कोई भी हो, अगर लोगों की भावनाएं आहत होती है तो उसका ध्यान रखना जरूरी हो जाता है, चाहे वो फिल्म हो या राजनीति हो या फिर इस देश में कोई बड़े स्तर पर किए जाने वाली कार्रवाई हो। हर जगह पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाले पर कार्रवाई होती है और बॉलीवुड इस बात को लंबे समय से नहीं समझ पा रहा था, क्योंकि हिंदुओं के खिलाफ जो ये पूरा मोटिवेटेड एजेंडा चला रहे थे, उन एजेंडा के विरोध में कोई हंगामा खड़ा नहीं होता था। इनकी हिम्मत ये नहीं रही है कि कभी भी इस्लाम के बारे में कोई ऐसी अपमानजनक चीज़ें अपनी फिल्म में दिखा सके। इस्लाम के बारे में तुष्टिकरण तो दिखा सकते हैं, लेकिन उसके खिलाफ नहीं दिखा सकते, क्योंकि पहले से ही एक माहौल बना हुआ है कि अगर इस धर्म को टच करने की कोशिश किए तो फिर फिल्म पर बैन लग जाएगी, हंगामा खड़ा हो जाएगा। जैसे नुपुर शर्मा ने एक टिप्पणी की थी, उसके बाद पूरे देश में हंगामा हुआ, विदेशों में भी जो सारे इस्लामिक कंट्री हैं उन लोगों ने भी अपने तरह से इसका विरोध किया। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बनाया गया भारत के ऊपर। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने यह साफ तौर पर कह दिया कि ये सरकार का स्टैंड नहीं है, लेकिन फिर भी नुपुर शर्मा को पार्टी से भी निलंबित किया गया, उनसे शो कॉज नोटिस भेजे गए। अब यही बातें हिंदुओं की बात करते हैं तो फिल्म हो या फिर राजनीति हो, जैसे राहुल गांधी की तुलना भगवान श्री राम से कर दी जाती है, उस पर चुप्पी साधे रहते हैं। पॉलिटिकल हंगामा होता है, राजनीतिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी इसका विरोध करती है, लेकिन फिर भी ये इतना बड़ा हंगामा नहीं हो पाता है कि सलमान खुर्शीद को और राहुल गांधी को इसके लिए सार्वजनिक तौर पर माफी मांगना पड़ जाए। उसी तरीके की बातें फिल्मों में भी होती रही है। लगातार हिंदुओं के भावनाओं को आहत करने की कोशिश की जाती रही है।
राजीव जी, तो क्या सिर्फ गाने में चेंजेस होंगे या फिल्म पर भी कोई चेंजेस हो सकते हैं?
देखिए, इस पूरे फिल्म को कमेटी ने ऑब्जर्व किया है और फिल्म में अभी जो ट्रेलर रिलीज हुआ, ट्रेलर में या फिर गाने के ट्रेलर में वो सीन सामने आया जिसमें भगवा का अपमान किया गया था। लोगों की भावनाएं आहत हुई, सड़कों पर आए, हंगामा खड़ा हुआ और फिर इसके कारण CBFC को भी इस फिल्म को पूरी तरह से इस एंगल से भी ऑब्जर्वेशन करना पड़ा है कि इस फिल्म में कहां-कहां पर हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने वाले सीन डाले गए हैं। तो अभी ये Besharam Rang के बारे में खबरें आ रही है, लेकिन उसमें तो चेंज करने के लिए कहा ही गया है। इसके अलावा उसमें कम से कम तो 7-8 ऐसे रिकमेंडेशन हैं जिसको बदलना पड़ेगा फिल्म के अंदर। अब इतना आसान तो नहीं है। फिल्म के जो सीन होते हैं, आज आजकल जो ग्राफिक्स होते हैं, उसके चेंजेस के लिए दो-दो सेकंड के एक-एक ग्राफिक्स को चेंज करने के लिए 10-10, 15-15 दिन का टाइम लगता है। इतना आसान अगर होता तो ये फिल्में एक-एक साल के में नहीं बनती, ये फिल्में 10 दिन 20 दिन में बन गई होती। जितना शूटिंग में समय लगता है उससे ज़्यादा समय लगता है एडिटिंग में।
और एडिटिंग में जब चेंज करने की बात आई है तो क्या वो पूरा गाना खत्म किया जाएगा? पहले तो एक सवाल यही था Besharam Rang के गाने को लेकर, या फिर ग्राफिक्स में एनिमेशन में चेंज किया जाएगा और कलर चेंज किया जाएगा, या फिर दूसरी बात है कि फिर से उस गाने को फिल्माया जाएगा यानी शूट की जाएगी। तो ये सारे चीज़ें ऐसी बन गई है कि सीबीएफसी के इस एक्शन के बाद अब Pathaan फिल्म का जल्दीबाजी में रिलीज होना तो मुश्किल है। जो इन लोगों ने डेट सेट किया था कि 25 जनवरी को रिलीज कर देंगे, वो रिलीज नहीं होगा। और जब फिल्म रिलीज नहीं होगी डेट के अनुसार, तो समझ लीजिए कि इसको कितना नुकसान होने वाला है।
राजीव जी, अगर फिल्म मेकर्स मना कर देते हैं चेंजेस करने के लिए तो सीबीएफसी क्या कुछ एक्शन ले सकती है?
ये सीबीएफसी को एक्शन ही लेना है। सेंसर बोर्ड इसलिए इसको कहा जाता है कि सीबीएफसी के certification के बिना आप सिनेमा हॉल तक फिल्म ला ही नहीं सकते, रिलीज नहीं कर सकते। उसको मुहर लगाना जरूरी है। ऐसा नहीं है जिस तरीके से बोर्ड ने रिकमेंडेशन भेजे हैं उसमें कहा गया है कि आप फिर से अप्लाई कीजिए इन रिकमेंडेशन के साथ और उसके बाद सर्टिफिकेट मिलेगा आपको कि आप सिनेमा हॉल तक पहुंच पाएंगे कि नहीं। और अगर ये डेट इधर उधर हो गया तो पूरी व्यवस्था फिल्म की बदल जाएगी। पहले फिनांसर हैं जो खुद ही फिल्म बनने के बाद से अभी तक इंटरेस्ट चलता है, सैकड़ों करोड़ की फिल्में बनती है, उसमें इन्वेस्टमेंट जो होता है तो उसका इंटरेस्ट देना पड़ता है उसी के अकॉर्डिंग। अब फिल्म की डेट, रिलीजिंग डेट अगर बढ़ेगी तो वो आर्थिक दबाव बढ़ेगा। दूसरी बात है कि इन लोगों ने 25 जनवरी के आधार पर फिल्म रिलीज करने के लिए हॉल बुक की होगी, ऑडियो बुक किए होंगे कि इन इन जगहों पर फिल्म रिलीज होगी। अब उस डेट पे दूसरी फिल्म रिलीज हो नहीं रही है। वो जो हॉल वाले हैं, सिनेमा हॉल वाले, वो तो अब इन्हीं को कहेंगे कि हम भाई आपके लिए तो रखे हुए थे, इतने पैसे का मेरा नुकसान हो रहा है, उसकी भरपाई कौन करेगा? अगर रिलीज ही नहीं हो रही है फिल्म तो हमको उस दिन के लिए, यानी कि एक सप्ताह का टाइम है। अगर 25 तारीख को फिल्म रिलीज होती है तो कम से कम एक वीक तक वो फिल्म लगी रहती है, तो वो देखा जाता है कि एक वीक, अगले नेक्स्ट वीक 25 तारीख के बाद वाले वीक में हम उसी फिल्म को चलाएंगे तो दूसरे के लिए जगह नहीं होती है। अब उसका रिप्लेसमेंट होगा तो कौन सी पुरानी फिल्म से नई फिल्म से किस फिल्म को लगाएगा, उसको भी एक बड़ा नुकसान होने वाला है। और इसके नुकसान की भरपाई भी Shah Rukh Khan की पूरी टीम करेगी, फिल्म की पूरी टीम करेगी। तो ये तो तय माना जा रहा है कि अब सीबीएफसी ने जो ब्रेक लगा दिया है, उसके बाद Shah Rukh Khan जो चार साल के बाद, लगभग तीन चार साल माना जा रहा है कि उसके बाद इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे, एक बड़ी फिल्म आ रही थी, इसमें उनका कैरियर भी दांव पे लगा हुआ था कि अब वो अपने नेचर को, कैरेक्टर को बदलते हैं या फिर इसी तरीके से रहते हैं। ये फिल्म अगर हिट होती है तो फिर से Shah Rukh Khan के लिए कुछ समय मिल जाता कि अभी दो चार पाँच साल तक और हीरो की भूमिका में रहेंगे, कैरेक्टर आर्टिस्ट नहीं बनेंगे। लेकिन इस फिल्म पर विवाद हुआ, बहिष्कार हुआ और CBFC अगर रिकमेंडेशन के साथ फिर से इसको सर्टिफाई कर देती है, सर्टिफिकेट जारी कर देती है, एक दो महीने बाद ये फिल्म रिलीज भी होगी, तो जो सोशल बाइकॉट चल रहा है उसका असर देखने को मिलेगा। और जब सरकार और CBFC के बिना कोई एक्शन के लाल सिंह चड्ढा धाराशायी हो गई, उसे देखने के लिए हॉल में लोग नहीं पहुंचे, यहां तक कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी व्यूअर्स नहीं मिले, तो ऐसे में इतने कंट्रोवर्सी के बाद सरकार का एक्शन यानी CBFC का एक्शन के बाद और लोगों के बाइकाट के बाद ये फिल्म तो अब टाँय टाँय फिसी हो जाएगी और Shah Rukh Khan को जो बड़ा झटका लगने वाला है उससे अब अगले दस साल तक वो उबर नहीं पाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए। तो नए साल से पहले Shah Rukh Khan को बड़ा झटका लगा है। CBFC ने Pathaan फिल्म के गाने और बाकी सीन्स पर चेंजेस करने को कहा है। अब देखना यह होगा कि फिल्म पर बैन लगता है या रिलीज डेट आगे जाती है। बड़ी खबर में हमारे साथ इतना ही। कैमरामैन अशोक के साथ मैं सोनाली, capital TV.